आज एक ऐसी न्यूज़ आपको बताने जा रहा हूँ जिससे कि आपका मूड खराब हो सकता है। सुबह सुबह ऐसी न्यूज़ नहीं दिखानी चाहिए, पर किसी पर अगर अत्याचार हो रहा हो तो उसे दिखाने के लिए सही समय का इंतज़ार भी नहीं करना चाहिए। इसीलिए आज ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ। ये वीडियो देखने के बाद शायद आपकी इस देश के प्रति नफरत और बढ़ेगी, आप इस देश पर और गुस्सा होंगे और मेरे हिसाब से आज आपको गुस्सा होना ज़रूरी भी है क्योंकि हालात हिंदुओं के खिलाफ है। तो चलिए आज की इस अत्याचारी खबर की शुरुआत करते हैं। वैसे दोस्तों बात हो रही है Bangladesh की और इसी Bangladesh में आज हालात ये हो चुके हैं कि वहाँ जो हिंदू टीचर है वे अपनी जान बचाकर भागने पे मजबूर हो चुके हैं। उनसे जबरन इस्तीफे मांगे जा रहे। यकीन नहीं हो रहा तो इस आर्टिकल को पढ़िए। ये जनसत्ता का आर्टिकल है और जिसमें बड़े-बड़े अक्षरों में ये लिखा है कि Bangladesh में हिंदू शिक्षकों से रेजिग्नेशन मांगे जा रहे और यूनुस सरकारों ने भारत ना भागने की सलाह दे रही है। बांग्लादेशी न्यूज एजेंसी डेली स्टार के मुताबिक पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना की सरकार गिरने के बाद से जो धार्मिक और जात के नाम पर हिंसा शुरू हुई, उसने हिंदुओं का जीना मुश्किल कर रखा है। पहले तो हिंदुओं के खिलाफ सिर्फ विरोध प्रदर्शन हो रहे थे, लेकिन अब हालात ऐसे बन चुके हैं कि Bangladesh के आवामी लीग के लोग हिंदू टीचर्स को बहुत ज़्यादा टॉर्चर करने लगे हैं। खबर के मुताबिक अब तक 100 से ज़्यादा हिंदू टीचर्स को इस्तीफा देने पर मजबूर किया गया और जिन्होंने इस्तीफा देने से मना किया था उनकी गंभीर रूप से मारपीट भी की गई। Bangladesh में जो हिंदू संस्था है उनके मुताबिक Bangladesh में जितनी भी हिंसा हो रही है उसमें मंदिरों की तोड़फोड़, घरों और व्यापारिक प्रतिष्ठानों की आगजनी, महिलाओं पे अत्याचार, यहाँ तक कि हत्याएं भी शामिल है। और इसी डर से जब कुछ हिंदू भारत की ओर रुख कर रहे थे तो यूनुस सरकार ने सीमा पर अतिरिक्त सुरक्षा बल तैनात करके हिंदुओं का रास्ता रोक दिया है। यूनुस सरकार की स्टेटमेंट है कि कोई भी हिंदू भारत ना जाने पाए। ऐसे में वहां के हिंदुओं की मुसीबत और बढ़ चुकी है। एक तो पहले ही कोई सुरक्षा नहीं मिल रही, ऊपर से भारत भागने के रास्ते भी बंद कर दिए गए हैं। और यही Bangladesh भारत से आर्थिक पैकेज की मांग कर रहा है, जबकि उसकी जनता हर रोज भारतीय धरोहर को मिट्टी में मिला रही है। यूनुस की अंतरिम सरकार सच में भरोसे लायक नहीं। मोहम्मद यूनुस को गरीबों के बैंकर के तौर पर नोबेल शांति पुरस्कार जरूर मिला होगा, लेकिन पॉलिटिक्स में वो गरीब हिंदुओं के कोई मसीहा फसीहा नहीं, ये साबित हो चुका है। तो हिंदू टीचर्स के इस्तीफे को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे, नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब भी जरूर करें। जय हिंद।